हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं B.A. Third year के इंग्लिश लिटरेचर के थर्ड पेपर के एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि है what is romanticism, describe its salient feature. दोस्तों ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई साल एग्जाम में पूछा जा चुका है। और दोस्तों ये क्वेश्चन जो है अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है कि what do you understand by romanticism, या और भी कई तरीके हैं, एलोबरेट द Romanticism. तो आप इसे समझिए कि Romanticism वर्ड जिस क्वेश्चन में आता है, अगर उसके बारे में आपको लिखने को आता है तो आपके लिए ये एकदम सही वीडियो है जिसको आप देखने के बाद आप Romanticism का क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे। यानी कि जब भी आपके एग्जाम में, चाहे वो आप किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हों, first year, second year, third year या किसी भी सिलेबस में आपके Romanticism है, तो वहाँ पे आप अच्छे तरीके से इसे पढ़ सकते हैं और समझकर अपने एग्ज़ाम में अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं Romanticism क्या था और इसके जो है क्या जो है विशेषताएं थीं। तो यहाँ पे आंसर में हम देखते हैं कि the romantic age began in 1789 with the publication of the lyrical ballad. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो रोमांटिक एज है वह 1789 में जो है स्टार्ट हुआ और इस ये किससे स्टार्ट हुआ, लारिकल बैलेड से। दोस्तों पहले मैं Romanticism को थोड़ा सा ब्रीफ में आपको बता देता हूँ कि Romanticism जो है प्रकृति से प्रेम के, अ, प्रेम का एक दौर था। लोग प्रकृति से प्रेम कर रहे थे, बहुत सारे लोग थे जो मतलब बदलाव के, औद्योगिक बदलाव हो रहे थे, वो लोग शहरों की तरफ भाग रहे थे। लेकिन जब शहरों की तरफ वो भाग रहे थे तो लोग जो है अपने प्रकृति से दूर जा रहे थे। तब जो है Romanticism के तौर पे जो है कुछ कविताएँ लिखी गईं और उन कविताओं को जो है इस तरह उन कविताओं में, अ, प्रकृति से जुड़ाव महसूस कराया गया, तो उसी जुड़ाव को जो है Romanticism एज कहा गया। यानी कि इस दौरान जो कविताएँ लिखी गईं वो जो है प्रकृति से, अ, अच्छी तरीके से प्रेम संबंध स्थापित करने की या फिर प्रकृति से जुड़ाव महसूस करने की कविताएँ लिखी गईं। और Romanticism को अगर आप अच्छी तरीके से समझे तो इसका जो है हिंदी भी प्राकृतवाद होता है, यानी कि इस समय जो है प्रकृति से जुड़ाव महसूस करने वाली कविताएँ लिखी गईं। तो वही जो है लारिकल बैलेड जब पब्लिश्ड हुआ तब जो है ये इस एज की शुरुआत हुई। The book contain the poem of two great romantic poet. यहाँ पे कहा जा रहा है कि दो रोमांटिक पोएट जो कि बहुत ही महान पोएट थे, उनकी पोएम थी इस, अ, पब्लिकेशन में, William Wordsworth and S T Coleridge. यानी कि विलियम वर्ड्सवर्थ और एस, एस टी कॉलरिज की जो है, अ, कविताएँ जो हैं वो जो है इस पब्लिकेशन में थी और यहीं से जो है रोमांटिक एज स्टार्ट हुआ। The chief quality of this poem was the play of poetic imagination. It imagination it romantic age is also called the period of romantic revival. यहाँ पे कहा जा रहा है कि the chief qualities of this poem, यहाँ पे कुछ चीफ क्वालिटीज बता जा रही हैं पोएम की कि यह जो है पोएटिक इमेजिनेशन था, यानी कि ये जो है कल्पना का नाटक था। प्रकृति के साथ डायरेक्ट जुड़ाव महसूस करना ये एकदम सिंपल या आसान नहीं है। तो यहाँ पे जो है कल्पना किया जाता था कि इस चीज़ की कल्पना की जाती है, जैसे कि, अ, मेरा प्यार गुलाब के बराबर है, या फिर जैसे कि, अ, बर्फ़ों के बीच में मैं खो गया हूँ, या इस तरह की कविताएँ जो थी इस समय लिखी जाती थी और प्रकृति से जुड़ाव महसूस किया जाता था। तो यहाँ पे जो है कहा जा रहा है कि काल्पनिक कविताएँ जो कि सच्चाई सच में जो है साबित नहीं की जा सकती, लेकिन कल्पनाओं में उसे समझा जा सकता है। तो वहाँ पे जो है काल्पनिक कविताएँ जो हैं, अ, इसकी विशेषताएं थी, मुख्य विशेषताएं। और यहाँ पे कहा गया कि क्वालिटीज़ ऑफ this poem यानी कि मुख्य विशेषता थी।
It is also called the period of romantic revival for romanticism has already come up and flourished in the Elizabethan age. यहाँ पे कहा जा रहा है कि रोमांटिक एज जो है ये रोमांटिक रिवाइवल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि Romanticism जो है वह कुछ समय पहले ही एलिजाबेथन जो एज था उसमें ही आ चुका था। वहाँ पे जो है थोड़ा थोड़ा Romanticism आया था, बहुत ज़्यादा नहीं। लेकिन जब ये Romanticism आया, जैसे यहाँ पे कहा जा रहा है कि then gradually, यहाँ पे कहा जा रहा है कि then gradually it went on dying dying, यानी कि जब एलिजाबेथन के समय जो है ये एज आया था तो वो थोड़ा सा जो है फ्लोराइट यानी कि थोड़ा सा जो है विकसित हुआ, लेकिन उसके बाद जो है ये मतलब मरने लगा, यानी कि अविकसित होने लगा। उस समय लोग कविताएँ लिखना इस प्रकार की बंद करने लगे और इस प्रकार से जो Romanticism जो है ज़्यादा दिन तक नहीं टिक सका। ड्यूरिंग the restoration period, यानी कि अपनी जो है ये जब बहाली इसकी हो रही थी, यानी कि दोबारा जब इसका रेस्टोरेशन हो रहा था, जन्म हो रहा था, and first of the eighteen century, और जो है अट्ठारहवीं शताब्दी के जो है पहले, यानी कि छमाही में फर्स्ट हाफ, यानी कि आधे साल पहले जो है अट्ठारहवीं सेंचुरी के, it was internally subdued by the advocated of neo classicisms. यह जो है न जो नौ शास्त्रीयवाद थे, यानी कि जो नियो क्लासिज्म के लेखक थे, उनके द्वारा जो है इसे जो है बस में किया गया अपने, क्योंकि इसको जो है फिर से लाया गया मुख्य धारा में। और Romanticism टाइप की जब पोएम लगातार लिखी जाएंगी तो सो आपको समझ में आएगा होगा अब तक क्रिटिकल टर्म्स वगैरह पढ़ते हुए कि यहाँ पे जो है लिटरेरी मोमेंट जो थे, ये एक प्रकार का लिटरेरी मोमेंट था। अगर किसी विशेष समय में जो है कोई चीज़ बहुत ज़्यादा चली हो तो उसे जो है लिटरेरी मोमेंट का नाम दे दिया जाता है। जैसे Romanticism में जो है नेचर से जुड़ाव करने वाली कविताएँ लिखी गई और इस आर्ट को प्रमोट किया गया, सपोर्ट किया गया, तब जो है इसको जो है हम लोग Romanticism बोल देते हैं कि इस समय जो है नेचर से जुड़ाव वाली कविताएँ थी तो ये जो है Romanticism था। तो वहीं पर यहाँ कहा जा रहा है कि जो नियो क्लासिज्म्स के लेखक थे उन्होंने जो है इसे बचाया। The undercurrent of Romanticism continued in the English mind in the age of neo classicism also. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो नियो क्लासिज्म के एज थे उसमें भी जो है Romanticism का थोड़ा सा जो है आप कह सकते हैं कि बहाव था, उनके दिमाग में भी ये बात थी कि Romanticism नाम की कोई चीज़ रहती है और वो Romanticism को मानते थे। The undercurrent of Romanticism continued in the English mind in the age of neo classicism, यानी कि जो नियो क्लासिज्म के लेखक थे उनको भी जो है Romanticism की बातें स्टार्ट करनी चालू हो गई थी, क्योंकि जो भी कोई एज चालू होती है उससे पहले एक बैकग्राउंड बनता है, इतनी जल्दी कोई एज चालू नहीं होती हो जाती है। कई लोग लिखते हैं लेकिन वो जल्दी पब्लिश नहीं हो पाती, लेकिन जैसे ही वो पब्लिश होती है वैसे ही उसे देखकर बहुत सारे लोग ग्रहण करने लगते हैं और लिखने लगते हैं, तब जो है वो एज बनता है। तो वही कहा जा रहा है कि नियो क्लासिज्म एज से जो है ये थोड़ा थोड़ा चली आ रही थी, लेकिन जब नियो क्लासिज्म के राइटर ने जब इसे पकड़ लिया, इसका हाथ थाम लिया, तब जो है ये अस्तित्व में आ गई। It flow through the sentiment and treatment of the poetry of Thomson, Collins and Gray. यहाँ पे कहा जा रहा है कि थॉमसन, कॉलिंस और ग्रे की कविता में जो है भावनाओं और उपचार के माध्यम से बहती रही है। ये जो Romanticism है वह इन कवियों के भावनाओं के माध्यम से जो है बहती रही, यानी कि बढ़ती रही। इन्होंने जो अपनी भावनाओं में व्यक्त किया। मैंने पहले ही बताया कि जब किसी विशेष समय में जो है कोई विशेष कार्य होता है तो इंग्लिश लिटरेचर में उसे उसका मोमेंट नाम दे दिया जाता है, वो एज हो जाता है कि ये इस एज में हुआ था। तो उसी प्रकार से जो है इन्होंने जो है थॉमसन कोलिंस एंड ग्रे जो है इन्होंने अपनी कविताओं के माध्यम से जो है Romanticism के प्रभाव को जारी रखा। It also flowed through Macfarren Ossian's Percy Reliquary and Chatterton Rowley poem. ये कह रहा है कि यह जो है मैकफेरन ओशियन जो लिखी गई है मैकफेरन के द्वारा और रेलिक्यूज जो पर्सी के द्वारा लिखी गई है और रॉली पोएम जो है वो चैटर चैटरटन के द्वारा लिखी गई है। यह जो है इनके द्वारा भी जो है इसका बहाव बढ़ता रहा, यानी कि इनके द्वारा भी जो है यह अस्तित्व में रही। It also peeped through the nature imaginary of Burns and majestic of Blake. यहाँ पे कहा जा रहा है कि इसने जो है पीप्ड यानी कि झाँका through the nature imagery of Burns and in the majesties of Blake, यानी कि इसने जो है झाँका रहस्यवाद को भी झाँका, किसके रहस्यवाद को, जो ब्लैक थे, यानी कि ब्लैक यहाँ पे कलर नहीं है, यहाँ पे जो है एक पोएम है, वह जो है पोएम के द्वारा बताया जा रहा है, पोएम नहीं है, ब्लैक जो है एक पोएट है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि यह जो है झांकी किससे, through the nature imaginary of Burns, यानी कि बर्न्स की नेचर इमेजिनरी यानी कि प्राकृतिक कल्पनाओं से जो है यह जागी। And in the majesties of Blake, और ब्लैक के रहस्यवाद से भी जो है यह झांकी, क्योंकि इनकी जो कविताएँ, जो भी कविताएँ लिखी जा रही थी वो जो है इससे रिलेट की जा रही थी कि जो भी नेचर के प्रेम में लिखी जा रही है वह जो है Romanticism एज की कविताएँ हैं। For example it can be seen the following lines into the poetry of Blake, my love in like a red red rose. यहाँ पे कहा जा रहा है कि मेरा जो प्यार है वह जो है एक लाल गुलाब की तरह है, क्योंकि लाल गुलाब बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखता है और ऐसा लगता है कि यहाँ भाई ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो इसलिए जो यहाँ पे कहा जा रहा है कि मेरा जो प्यार है वो लाल गुलाब की तरह है, अट्रैक्टिव है और अच्छा है। तो यहाँ पे ये जो है विलियम ब्लैक की लाइन है और ये रहस्य भरी है। ये कहा जा रहा है कि जो पोएट्री ऑफ ब्लैक है उस, उसमें जो है इसको दिखाया गया है। तो यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, प्रकृति के साथ प्रेम, यानी कि प्रकृति की बात हो रही है, प्रकृति में ही जो गुलाब होते हैं वो रहते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ जो प्रकृति की बात हो रही है। तो हमें यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा कि जो Romanticism है वह जो है प्रकृति के साथ जुड़ाव महसूस करने वाले जो पोएम लिखे गए हैं और एक प्रकार से जो परिवर्तन हुआ, लोग अपने गाँव घरों को छोड़कर जो है जा रहे थे शहर की तरफ, तो उस दौरान जो है Romanticism का उदय हुआ। तो यहाँ पे जो है आपको Romanticism थोड़ा बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा, कुछ हिस्से नहीं समझ में आएंगे, क्योंकि Romanticism जो है उसमें कई सारी बातें हैं। तो Romanticism को आपको लिखने के लिए यहाँ पे दे दिया गया है, आप इसको याद करके जो है लिख सकते हैं अच्छे तरीके से एग्जाम में। लेकिन अगर आपको Romanticism समझना है तो छोटी भाषा में ही समझिए कि Romanticism जो है एक एज था, यानी कि एक युग था। उस युग में जो है रोमांटिक कविताएँ, कौन सी रोमांटिक कविताएँ जो नेचर से रिलेटेड हो, यानी कि नेचर के रिलेट करके लिखी गई हों, वह जो है कविताएँ लिखी जाती थी और तब से जो है Romanticism चालू हुआ। तो यहाँ तक हम लोगों ने देख लिया कि Romanticism होता क्या है। अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं थोड़ी सी इसकी विशेषताएं क्या हैं और इनमें क्या क्या गुण हैं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि the main characteristics of romantic literature may be tabulated as follow, यानी कि यहाँ पे जो है नीचे जो है सारणीबद्ध किया गया है Romanticism के गुणों को। तो यहाँ पे दिया गया है free display of romantic imagination. यहाँ पे कहा जा रहा है कि रोमांटिक कल्पना की जो है मुक्त जो है प्रदर्शन किया गया रोमांटिक कल्पना का, यानी कि उसको जो है फ्री में दिखाया गया। The poet prominent feature of this literature is that it is produced of free imagination. कहा जा रहा है कि इस साहित्य की जो है सबसे प्रमुख विशेषता की विशेषता यह थी कि यह जो है फ्री इमेजिनेशन था, यानी कि यह जो है एक ऐसा प्रोडक्ट था, ऐसा उपज था जो कि एकदम मुक्त था, फ्री था। और मुक्त क्या था? इमेजिनेशन, यानी कि सोच, एकदम फ्री होकर सोचना था नेचर के बारे में और जो भी बातें आती हैं वो लिखना था। The poet, the prose writer, the novelist, the poetic dramatist, each of them free his imagination. यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि इस दौरान जो है जो पोएट थे, कवि, यानी कि जो कवि थे, और the prose writer यानी कि जो गद्य लेखक थे, the novelist यानी कि जो उपन्यास उपन्यासकार थे, और the poet dramatics यानी कि जो काव्य नाटककार थे, each of them free his frees his imagination, यानी कि हर एक ने जो है अपनी जो है इमेजिनेशन यानी कि जो कल्पना है, जो सोचने की शक्ति है, उसे जो है फ्री कर दिया था और उसके अनुसार ये लोग सोचते थे और प्रति प्रकृति के बारे में जो है लिखते थे। Seed it into the past, the present on the basis of his thought, but it's also seed which caves it. यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि इस इन्होंने जो है अपने विचारों को जो है अपने आधार पर जो है वर्तमान में डाला, यानी कि जो उनके विचार थे वो प्राचीन में, प्राचीन के जो विचार थे उनको वर्तमान में डाला और उनमें भी डाला जो कि इनके मन को कूड़े देते थे, यानी कि जो भी इनके मन को अच्छे लगते थे उनमें जो है इन्होंने जो है Romanticism को जो है डाला। तो यहाँ पे हम समझ सकते हैं कि यह जो है एक आप समझ सकते हैं फ्री इमेजिनेशन यानी कि मुक्त कल्पना का जो है युग था। आगे देखिए चलते हैं लव ऑफ वंडर, यानी कि यहाँ पे जो है प्रेम का आश्चर्य इसको कहा जा सकता है। The second feature of the romantic literature of this period in the representation of the feeling of wonder experienced by the writer. यहाँ पे कहा जा रहा है कि आश्चर्य की भावना जो है प्रकट होती थी कवियों द्वारा, जो ये लेखक थे इनके द्वारा इस युग में, यानी कि यहाँ पे आश्चर्य की भावना, जैसे कि हम लोगों ने ऊपर देखा my love is, यहाँ पे हम लोगों ने देखा क्या था, my love is like a red, यानी कि मेरा प्यार जो है लाल गुलाब की तरह तरह है। तो यहाँ पे एक आश्चर्य की बात हो जा रही है कि प्यार कैसे लाल गुलाब की तरह होगा उस समय के दौरान। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि यहाँ पे प्रेम का जो है आश्चर्य होता था। Even the most ordinary things are represent in striking matter. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो साधारण चीज़ें भी थी उनको भी जो है बहुत ही आश्चर्यजनक ढंग से जो है प्रस्तुत किया जाता था अपने लेखनी में, यानी कि जो भी पोएट थे या प्रोज राइटर थे उन्होंने जो है जो भी साधारण चीज़ थी उनको भी जो है बहुत ही आश्चर्यजनक चीज़ों में चीज़ों के रूप में ढंग व्यवस्थित किया, प्रस्तुत किया। According to the Pater the romantics added strangeness to beauty. यहाँ पे पैटर के अनुसार जो है कहा जा रहा है कि रोमांटिकता ने जो है सुंदरता में अजीबता जोड़ दी, यानी कि बहुत ही अजीब चीज़ें जो हैं सुंदरता में जोड़ी गई। जैसे कि my love is like a rose, rose की तरह कोई प्यार तो नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ पे जो है उसको कहा जा रहा है, तो वही बात कहा जा रहा है कि यहाँ पे बहुत ही आश्चर्यजनक बातों को जो है डाला गया। They also represent or refer to the element of a supernatural. यहाँ पे कहा जा रहा है उन्होंने अलौकिक तत्वों का भी प्रतिनिधित्व या समर्थन किया, यानी कि उन्होंने जो है अलौकिक शक्तियों के बारे में भी जो है लिखा होगा अपने कविताओं में। For example Coleridge, Shelley, Keats and Scott all refer to the supernatural. यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि एग्जाम्पल के तौर पर कॉलरिज, शैली, कीट्स और स्कॉट जो है अलौकिक जो है कहा जाता है। इन जो पोएम पोएट जो है इनको जो है अलौकिक कहा जाता है। तो यहाँ पे इसका जो सिंपल सा समझे तो लव ऑफ वंडर, वंडर यानी कि प्रेम का जो है आश्चर्य इस युग में था, क्योंकि जो आश्चर्य जो साधारण भी चीज़ें थीं उनको भी बहुत ही आश्चर्यजनक तरीके से प्रस्तुत किया जाता था, इसलिए लोग जो है आश्चर्यचकित हो जाते थे।
अगला चलिए देखते हैं interest in the past. The Romantics also sent their imagination into the past, particularly the Middle Ages and the dealt with such theme that belongs to the past. यहाँ पे कहा जा रहा है कि रोमांटिक लोगों जो, लोगों को जो है वो पास्ट में भी रुचि थी, यानी कि इंटरेस्ट इन द पास्ट था। रोमांटिक लोगों ने अपनी कल्पना को अतीत में भेजा, विशेष रूप से मध्य युग में, और ऐसे विषयों से निपटा जो अतीत से संबंधित थे। यानी कि बहुत सारी ऐसे विषयों पे इन्होंने अपना काम किया जो कि अतीत से संबंधित थी और अपनी इमेजिनेशन को जो है अतीत यानी कि इतिहास में भेजा। For example Coleridge, Shelley, Keats and Scott dealt with the theme of the Middle Ages and Byron represents the romantic and the enchantment of the East. यहाँ पे कहा जा रहा है कई सारे कवियों के भी नाम यहाँ पे लिया जा रहा है, जैसे Coleridge, Shelley, Keats and Scott dealt with with the theme of Middle Age. ये जो है आप कह सकते हैं कि ये मध्य युग के जो है प्रतिनिधित्व कर रहे थे और इन्होंने जो है मध्य युग का जो है अध्ययन किया या फिर इसमें जो है कोई भी चीज़ लिखी। ब्रायन रिप्रेजेंट्स यानी कि ब्रायन रिप्रेजेंट्स यानी ब्रायन ने जो है प्रतिनिधित्व किया, किसका प्रतिनिधित्व किया? Romantic and and enchantment of the East, यानी कि पूर्व के आकर्षण का प्रतिनिधित्व किया। और यहाँ पे जो है मिडल एजेस के आकर्षण का प्रतिनिधित्व Coleridge, Shelley, Keats and Scott ने किया था। यहाँ पे समझ सकते हैं कि इनका जो है इतिहास में भी जो है इंटरेस्ट था, पास्ट में भी इंटरेस्ट था। आगे चलिए देखते हैं लव ऑफ नेचर। हमने लव ऑफ वंडर देखा, यानी कि वहाँ पे जो हम देख रहे थे कि आश्चर्यजनक साधारण चीज़ों को भी आश्चर्यजनक की तरह प्रस्तुत की जाती थी, जिससे कि जो है आश्चर्यचकित हो जाते थे लोग। यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं लव ऑफ नेचर, यानी कि नेचर से इसका प्यार क्या था, प्रकृति से प्रेम क्या था इसमें। The Romantics reflect great love of nature, यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि रोमांटिक ने अपने लेखन में जो है प्रकृति के महान प्रेम को दर्शाया है। इन their writing, यानी कि अपने लेखनी में। वही मैं कह रहा हूँ कि इन्होंने जो भी चीज़ें उसमें लिखी उसमें जो है प्रकृति का प्रेम बहुत ज़्यादा दिख रहा था, तो उसी वजह से जो है इस एज को रोमांटिक एज कहा जा सकता जाता था। During the end of the eighteen century there were two important events such as French Revolution and the philosophy of Rousseau से। यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि अट्ठारहवीं शताब्दी के अंत के दौरान जो है दो महत्वपूर्ण घटनाएं हुई, एक फ्रांसीसी क्रांति और एक रूसो के जो है दर्शन, यानी कि रूसो ने जो है अपने फिलोसफिकल बातें जो थी उनको बताई। Rousseau advocated the principle back to nature, यानी कि रूसो ने जो है बैक टू नेचर सिद्धांत की वकालत की, उसके बारे में जो है बताया। And the element holiness of the primitive man, और उन्होंने जो है आदि मनुष्य की मौलिक पवित्रता पर जो है बहुत सारी बातें कही, यानी कि इसके सिद्धांत के भी वकालत की। इन्होंने जो है बैक टू नेचर सिद्धांत की वकालत की और जो है आदि मनुष्यों की मौलिकता पर भी वकालत की। He told that man was an angel in the state of nature. यहाँ पे कहा जा रहा है कि उन्होंने जो है बताया कि प्रकृति की अवस्था में मनुष्य एक फरिश्ता है, यानी कि प्रकृति में आया हुआ मनुष्य एक फरिश्ता है। Wordsworth follow the ideal of Rousseau, he become an ardent follower of Rousseau. Coleridge, Byron, Shelley and Keats all of them love nature. यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि वर्ड्सवर्थ ने रूसो का अनुसरण किया, यानी कि उनको बातों को उनको बातों को सुना कि प्रकृति का प्रेम होता है और जो है मनुष्य जो है फरिश्ता है प्रकृति का। लेकिन यहाँ पे जो है इन्होंने जो इन बातों को सुन के जो है अपनी सारी जो काव्य कृतियाँ थीं उन उनमें जो है नेचर का लव जो है रिप्रेजेंट किया और उनमें जो है वो दिखाया। और यहाँ पे इनके जो है रूसो जो है एक बहुत ही प्रबल अनुयायी बन गए, यानी कि इनको फॉलो करने लगे बहुत ज़्यादा। और कॉलरिज, बायरन, शैली और किट जो है सभी जो है ये सभी जो है प्रकृति से प्यार करते थे और प्रकृति के बारे में जो है अपनी रचनाएं लिखते थे।
Representation of feeling and emotion, the romantic literature is a poetry of the artist feeling. यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक आर्टिस्ट की जो फीलिंग थी उसका जो है उसको जो है रिप्रेजेंट की जाती थी इसमें, किसमें, Romanticism में। He comes across a thing of wonder which excite his feeling. यहाँ पे कहा जा रहा है कि उसे आश्चर्य की बात आती है जो उसकी भावनाओं को उत्तेजित करती है, यानी कि जो भी भावनाओं को उत्तेजित करने वाली बातें थीं वह जो उसको आश्चर्य करती हैं। Then he present, और जब भी उसकी भावना उत्तेजित होती हैं किसी चीज़ से और उससे वो आश्चर्यचकित होता है कि इससे भला मेरी भावना क्यों उत्तेजित हो रही हैं, तब जो है he represents his feeling in the sweetest possible form. तब जो है वह उसे एकदम मधुर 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 में जो है प्रेजेंट करने का सोचता है और उसे जो है बहुत ही मधुर रूप में जो है प्रेजेंट करता है। According to one literary critic, यानी कि एक लिटरेरी क्रिटिक यानी कि एक साहित्यिक आलोचक के अनुसार जो है romanticism is the expression of the art of sharp sensibility heightened imaginative feelings, यानी कि रोमांटिकवाद तेज संवेदनशील की कला की अभिव्यक्ति है, कल्पनाशील भावनाओं को बढ़ाता है, यानी कि इसमें जो है कल्पनाशील भावनाएँ बढ़ती हैं और यह जो है संवेदनशील कला की जो है अभिव्यक्ति है, यानी कि जो है प्रदर्शन है। सब्जेक्टिविटी, यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया कि representation of feeling and emotion, यानी कि इसमें जो है कोई भी जो पोएट था उसके अंदर कोई भी भावना आती थी, कोई भी विचार आते थे, तो वह जो है उन भावनाओं को जो है लिखता था, क्योंकि वह उन भावनाओं से विचार, आप समझ सकते हैं कि उन भावनाओं से विचलित होता था और वो जो है उसकी फीलिंग को एक्साइट करती थी, यानी कि उससे जो है प्रभावित करती थी। तो जब वह किसी भी भावना से प्रभावित होता था तब वो जो है वह उस भावना को लिखता था। यहाँ पे representation of feeling and emotion में इसको हम लोगों ने देख लिया। अब चलिए हम लोग देख लेते हैं subjectivity. Another striking feature of the romantic literature is the representation of the subjective as suppose to be objective. यहाँ पे कहा जा रहा है कि रोमांटिक साहित्य की एक और ख़ास बात यह है कि यह जो है व्यक्तिपरक का प्रतिनिधित्व करता है। Romantic expressed what they felt, यहाँ पे कहा जा रहा है कि रोमांटिक ने जो है व्यक्त किया, यानी कि लिखा, लिख के बताया कि उन्होंने क्या महसूस किया है। Their mind were like lakes, उनका जो दिमाग है वो उसे कहा जा रहा है कि झीलों जैसा है। The object reflects in its image in their mind, और वहाँ पे जो है कहा जा रहा है कि वस्तु ने इनके दिमाग में अपनी छवि को प्रतिबंधित किया, प्रतिबिंबित किया। यहाँ पे सब्जेक्टिविटी की बात करें कही जा रही है, यानी कि किसी भी विषय को लेकर परखता की बात की जा रही है, तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि रोमांटिक साहित्य की एक खास बात यह थी कि इन्होंने जो है व्यक्तिपरकता का प्रतिनिधित्व किया और इन्होंने जो है जो भी महसूस किया उसको जो है अपने लेखनी में लिखा और उनका मन जो है झीलों जैसा था। आगे चलिए देखते हैं, अगला है rich poetic diction and style. Another characteristic of romantic literature is rich poetic diction and rhythmic music of great variety. Even the prose of Charles Lamb and that of Scott Novel are highly rhythmic and musical virtues. In the heroic couplet of the neoclassical poetry, the tone is firing after a certain stage, but the romantic rhyme is marked with sweet striking variation. यहाँ पे कहा जा रहा है कि अनदर कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि एक अलग जो है, और अगर इसकी बात की जाए कि इसकी और विशेषता क्या है, तो इसकी अगली विशेषता यह है कि romantic literature in rich poetic diction and rhythmic music of great variety. यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगली जो इसकी विशेषता है वह वह यह है कि यह जो है बहुत ही ध्वनि थी, यानी कि समृद्ध थी किससे? पोएटिक डिक्शन यानी कि काव्य कथा से and rhythmic music of great variety और महान विविधता का लयबद्ध संगीत से, यानी कि इसमें जो है लयबद्ध संगीत बहुत अच्छे तरीके से थे और यह जो है काव्य कथा से जो है बहुत ही ज़्यादा समृद्ध थी। Even the prose of Charles Lamb and that of Scott novel are highly rhythmic and music virtuous. यहाँ पे कहा जा रहा है कि यहाँ तक कि चार्ल्स लैम्ब का गद्य और स्कॉट के उपन्यास उपन्यास जो है अत्यधिक लयबद्ध और संगीतमय गुण थे, यानी कि चार्ल्स लैम्ब का जो भी आप कह सकते हैं गद्य है और स्कॉट का जो उपन्यास है उनमें जो है बहुत ही ज़्यादा जो है लयबद्धता थी। एंड म्यूजिकल वर्चूज यानी कि और संगीतमय गुण, यानी कि उनमें जो है बहुत ही ज़्यादा संगीतमय गुण भी थे, यानी कि संगीत की तरह गुण भी थे। In the heroic couplet of the Neoclassicism poetry, the tone is firing after a certain stage, but the romantic rhyme is marked with sweet striking variation. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो नव शास्त्रीय कविता के वीर दो, वीर दोहे थे उनमें एक निश्चित अवस्था के बाद स्वर तेज होता है, यानी कि नियो क्लासिज्म में हम लोगों ने पीछे पढ़ा था कि नियो क्लासिज्म पोएट्री में जो है जो टोन होता है वो firing after a certain stage, यानी कि वह जो है कुछ एक निश्चित अवस्था के बाद जो है उसका जो है स्वर जो है वो तेज हो जाता है। But the romantic rhyme is the mark with sweet striking variation, लेकिन रोमांटिक लय मीठी हड़ताली विविधताओं के साथ चिन्हित है, यानी कि रोमांटिक लय की जो भाषा है वह जो है बहुत ही जो है मीठी है, लेकिन जो नियो क्लासिज्म पोएट्री का जो है टोन यानी कि उसकी जो भाषा है वह जो है थोड़ी फायरिंग यानी कि तेज है। तो यहाँ पे rich poem poetic diction and style में आप नॉर्मली भी लिख सकते हैं कि इस एज की जो है जो भी पोएटिक डिक्शन थी और स्टाइल थी वो जो है बहुत ही रिच थी और बहुत अच्छी थी। तो इसको हम लोगों ने समझ लिया। अब आगे चलिए देखते हैं variation forms of poetry and metre, यानी कि यहाँ पे जो है बहुत वेरियस फॉर्म यानी कि यहाँ पे जो है कई प्रकार के जो है काव्य के विभिन्न रूप और मीटर थे। तो the romantics have laid down their poetic feeling in the various form of poetry. यहाँ पे कहा जा रहा है कि रोमांटिक लोगों ने काव्य के विभिन्न रूपों में अपने काव्य भाव को रखा, यानी कि अलग अलग तरीक़ों से जो है अपने जो अपने बारे में जो ये सोचते थे उस उन काव्य भाव को अपने बारे में नहीं जो भी काव्य के बारे में सोचते थे उनको जो है अलग अलग विभिन्न रूपों में अपने अपने अलग अलग तरीकों में रखा। The the also experiment with one metre after another, यानी कि एक के बाद एक मीटर के साथ एक्सपेरिमेंट भी किया। मीटर यानी कि आप समझ सकते हैं कि मीटर कविता लिखने की एक तौर तरीका है जिसमें कि उस उस मीटर के अनुसार जो है कविता लिखा जाता है, या कोई कविता होती है तो एक मीटर के अनुसार समझा जाता है कि इस यह किस प्रकार के मीटर की है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक के बाद एक मीटर के साथ एक्सपेरिमेंट भी किया गया लिखने के लिए। So in their poetry is got plenty, they wrote lyric, sonnet, odes, romances, poetic dramas. यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि उनकी पोएट्री गॉड्स प्लेंटी में जो है उन्होंने लिखा, दे रोट लायरिक्स यानी कि उन्होंने लिखा लायरिक्स के बारे में, सोनेट्स के बारे में, ऑड्स के बारे में, एलिजीज के बारे में, रोमांस के बारे में और पोएटिक ड्रामास के बारे में। दोस्तों ये सारे टर्म जो है सब लिटरेचर के टर्म है। अगर आपने इसको नहीं जानते हैं कि ये सारे क्या हैं, लायरिक क्या है, सोनेट क्या है, ओड्स क्या है, एलिजीज क्या है, तो इसके ऊपर भी हमारे चैनल पर वीडियो उसको आप जाकर देख सकते हैं। They used iambus, trochee, anapest and dactylic metres. यहाँ पे ये थोड़ा सा जो कठिन लग रहा हो कि ये क्या बातें हो रही हैं, तो यहाँ पे ये जो है कहा जा रहा है कि एम्बस यानी कि एक एम्बस जो मीटर होता है उस तरीके की एम्बस में पोएम लिखी जाती हैं, ट्रोची में पोएम लिखी जाती हैं, एनापेस्ट में एंड डैक्ली में भी पोएम लिखी जाती हैं। तो ये सारे जो है मीटर्स के प्रकार हैं, यानी कि इन मीटरों में जो है कविताएं लिखी जाती हैं। और मीटर क्या है, जो कविताओं को एक तरीके से लिखने का तरीका है।
They used every kind of poetic feel and even blank verse. यहाँ पे कहा जा रहा है कि उन्होंने यूज किया हर प्रकार के पोएटिक फील, यानी कि हर प्रकार के काव्य जो है, आप समझ सकते हैं काव्य भावना को जो उन्होंने फील किया, एंड इवन ब्लैंक वर्स, और उन्होंने जो है खाली वर्स का भी जो उत्ति किया, मतलब आप समझ सकते हैं कि महसूस किया। Their stanza are made of four lines, यानी कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि उनकी स्टेंजा जो है चार लाइनों से मिलकर बनी होती थी, सिक्स लाइनों से मिलकर बनी होती थी और एट लाइनों से मिलकर बनी थी और इवन नाइन लाइन्स, यानी कि जो भी उनकी स्टेंजा थी वो जो है four six eight and nine lines की बनी हुई थी। यहाँ पे ना, यहाँ पे हम लोग देख लिया कि वेरियस फॉर्म ऑफ पोएट्री, यानी कि कई प्रकार की पोएट्री और मीटर का जो है प्रयोग किया गया इस समय की पोएट्री में, और कई तरह की पोएम को लिखा गया। लेकिन ये सारी पोएम जो थी वो नेचर से रिलेटेड थी। तो आप यहाँ पे various form and of poetry and metre में नॉर्मली भी लिख सकते थे, लिख सकते हैं कि ये जो है इस समय जो है बहुत ही तरह की फॉर्म्स ऑफ पोएट्री और मीटर थी। तो यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया सारी विशेषताएं। आप चलिए इनको कर देते हैं कंक्लूड। तो यहाँ पे इसको कंक्लूड कर देते हैं, यानी कि निष्कर्ष निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि to conclude English English romanticism is the active reawakening of a creative imagination. यहाँ पे कहा जा रहा है जो अंग्रेजी का Romanticism है वह एक रचनात्मक कल्पना का सक्रिय पुनर्जागरण है, यानी कि इसको पुनर्जीवित करना है। जो जो क्या है क्रिएटिव इमेजिनेशन, यानी कि जो भी क्रिएटिव सोच है उसको जो है पुनर्जीवित करना जो है Romanticism का जो है एक आप कह सकते हैं कि कार्य है। It is a poetry of the first water intense emotion coupled with an intense display of imaginary. यहाँ पे कहा जा रहा है कि it is a poetry, यानी कि यह एक poetry of the first water in intense emotion, यानी कि ये जो है एक बहुत ही उत्तेजित भावना की जो है पोएट्री है, coupled with an intense display of imaginary, जिसमें कि जो है उत्तेजित भावना है और इसको जो है क्या दिखाया गया है, आप कह सकते हैं कि इसमें जो है इमेजिनरी यानी कि एक सोच को दिखाया गया है और यहाँ पे सोच सोच को दिखाया गया है, जो भी चीज़ सोची जाती है, इमेजिन की जाती है, उन चीज़ों को जो है यहाँ पे दिखाया गया है। Couched in sweet rhythmic language, यानी कि इसको जो है एक बहुत ही लयबद्ध भाषा में जो है, एक बहुत ही रिदमिक भाषा में जो है इसको जो है दिखाया गया है। It novels is graphic with pictures like descriptions and thrilling incidents, यानी कि यह उपन्यास जो है चित्रमय वर्णन और रोमांचकारी घटनाओं के साथ है। यहाँ पे जो है जो भी नॉवेल्स हैं वो जो है उनके ग्राफिक्स हैं और जो पिक्चर हैं और जो डिस्क्रिप्शंस हैं वह जो है थ्रिलिंग इंसिडेंट्स हैं, यानी कि यहाँ पे जो बहुत ही सारी रचनात्मकारी घटनाएँ हैं लयबद्ध तरीके से वर्णित किया गया है। It prose is rhythmic measure anthe antithetic and forceful. यहाँ पे कहा जा रहा है कि इसका गद्य जो है लयबद्ध, मापक, विरोधी और बलवर्धक है। दोस्तों ये जो है कंक्लूजन में भी आपको बहुत सारे वर्ड्स जो है समझ में नहीं आएंगे कि इन वर्ड्स का क्या मतलब है और ये किस प्रकार से पढ़े जा रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो सारे वर्ड्स हैं ये थोड़े डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं इंग्लिश लिटरेचर में। मैंने सोचा कि इसके जो ईजी वर्ड्स हैं उनको खोजने के, लेकिन इनके ईजी वर्ड्स मैंने खोजा तो मैं सोचा कि इसको डिफ़िकल्ट वर्ड में ही समझा दिया जाए। तो थोड़ा बहुत आपको समझ में आएगा, थोड़ा नहीं समझ में आएगा, क्योंकि इनके वर्ड्स जो है थोड़े डिफ़िकल्ट हैं और इनका जो है एकदम नॉर्मल लैंग्वेज में आप ऐसे समझिए कि एकदम सामान्य भाषा में समझाना थोड़ा सा कठिन हो जाता है क्योंकि लैंग्वेज जो डिफिकल्ट है। तो समझ सकते हैं कि Romanticism जो है एक प्रकार का युग था। उस समय जो है Romanticism के युग में जो है रोमांस यानी कि रोमांटिक से जो है जुड़ाव महसूस किया गया। और रोमांटिक क्या था इस समय में, नेचर से जुड़ाव, नेचर से जुड़ाव को जो इस समय महसूस किया गया था और नेचर के जुड़ाव को जो है अच्छा माना गया था और इससे ही संबंधित कविताएँ, काव्य और जो सारी रचनाएँ हैं उनको रचित की गई थी। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि Romanticism क्या था और उसकी विशेषताएं क्या थीं। आपको आप सम, आप खुद समझ सकते हैं कि various forms of poetry and metre यानी कि कई तरीके की जो पोएट्री थी उनको लिखी गई थी इस समय के इस समय में। और इस इन जो पोएट्रीज थी उनमें rich poetic diction and style था, यानी कि इनके जो डिक्शन थे, लिखने के तौर तरीके थे और स्टाइल थे, वो सारी जो है बहुत ही ज़्यादा संपन्न थे। सब्जेक्टिविटी थी इस समय के Romanticism के समय में जो काव्य की रचना या गद्य की रचना हुई थी। और फीलिंग एंड इमोशन का रिप्रेजेंटेशन था, जो भी जिसके मन में भावनाएँ आती थी उनको जो है रिप्रेजेंट कर देता था अपनी कविताओं या फिर गद्य के माध्यम से। लव ऑफ नेचर यानी कि इसमें जो है प्रकृति से प्रेम को दर्शाया गया है। और यहाँ पे जो है इंटरेस्ट इन the past यानी कि यहाँ पे जो है इंटरेस्ट दिखाया गया है किसके साथ, पास्ट के साथ इस युग में। और लव ऑफ वंडर यानी कि आश्चर्यचकित प्रेम की बातें भी इसमें की गई हैं। और free display of romantic imagination यानी कि प्रकृतिवाद के साथ जो है एक फ्री यानी कि मुक्त यानी कि मुफ्त मुक्त जो है आप समझ सकते हैं डिस्प्ले यानी कि उसको दिखाया गया है, एकदम मुक्त दिखाया गया है, डिस्प्ले किया गया है प्रकृतिवाद को। तो इस प्रकार से आप नॉर्मल भाषा में आप कैरेक्टरिस्टिक्स को समझ सकते हैं कि इसकी जो विशेषताएं वो क्या हैं। लेकिन जब आप डीप इंग्लिश लिटरेचर में जाएंगे तो आपको ये जो वर्ड्स हैं थोड़े डिफिकल्ट डिफिकल्ट वर्ड्स हैं उनको आपको ध्यान में रखना ही पड़ेगा, क्योंकि उनको बिना लिखे जो है आपका काम अच्छे तरीके से नहीं बनने वाला है। आप ये सारी बातें नॉर्मली लिख कर भी अच्छे खासे नंबर प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन वो सारी बातें जब आप लिखेंगे तो आपको जो भी टीचर होगा वो रिकॉग्नाइज़ करेगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया कि Romanticism क्या होता है, थोड़ा बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से ना, लेकिन थोड़ा अच्छे तरीके से ही देख लिया, नॉर्मल तरीके से ही देख लिया कि Romanticism क्या होता है और अगर एग्जाम में आप किया जाता है तो उसको आप किस प्रकार से लिखेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा और Romanticism को आप अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे और अपने एग्जाम में इसको अच्छे तरीके से करेंगे अगर ये आएगा तो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।